करेंगे मिथुन राशि का मई दो हज़ार बीस का संपूर्ण करने वाला है। आपके जीवन का ऐसा कौन सा क्षेत्र है जो कि सबसे ज़्यादा कंपित होने वाला है, कौन सी जो सावधानियां हैं वो आपकी बरतनी आपको बरतनी होगी, कैसी बातें होंगी, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों का मई दो हज़ार बीस का संपूर्ण राशिफल के संदर्भ में वीडियो अपलोड हो चुके हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। यह जो हम राशिफल बताने जा रहे हैं मिथुन राशि का, यह आप राशि से या फिर आपका अगर लगन मिथुन हो तो भी इसका जो अनुभव है वो आप कर सकते हो। तो चलिए शुरुआत करते हैं मिथुन राशि का मई दो हज़ार बीस का संपूर्ण राशिफल। पहले तो हम यही देखेंगे कि ग्रहों के ग्रहों के जो राशांतर है वो किस प्रकार से आपके जो कुंडली है या फिर आपकी जो जीवन है उस पर परिणाम करने वाले। तो सबसे पहले हम देखेंगे रवि के संदर्भ में। रवि जो कि लाभ भाव में उच्च के राशि का है वह दिनांक पंद्रह तारीख के बाद आपके व्यय भाव में आ जाएगा और यह जो रवि है आपके राशि का तृतीय भी है। तो दो तीन बातें उसके ऊपर ध्यान देना आवश्यक है। पंद्रह तारीख तक का जो समय है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, आप बहुत ज़्यादा एक्टिव रहेंगे और अच्छे अच्छे तरीके के लाभ भी आपको मिलेंगे और आपका जो मित्र परिवार है उनसे भी आ, आपकी जो वैसे देखा जाए तो आपकी जो राशि है वो फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा घुलने मिलने वाली है। तो इसके जो अनुभव है आपने लिए भी होंगे और पंद्रह तारीख तक आप ले भी चुके होंगे। लेकिन इसके बाद का जो समय है, मतलब सोलह तारीख के बाद का जो समय है, थोड़ा सा आपको थोड़ा स्ट्रेस में तो नहीं कह सकते, लेकिन जो भी आप काम करोगे उसमें उतनी जैसे सक्सेस रेट जिसे हम बोलते हैं वो थोड़ा कम होने के चांसेस है। और जो भी आप काम करोगे तो मेहनत ज़्यादा होगी, लेकिन उससे जो आउटपुट जिसे हम बोलते हैं वो नहीं मिलेंगे। इससे पहले मतलब पंद्रह तारीख से पहले आपने देखा होगा कि जो भी आप काम कर रहे हो उसमें आउटपुट आपको काफ़ी अच्छे मिल रहे हैं, सक्सेस आपका खूब बहुत अच्छा मिल रहा है। और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, अगर आपके भाई या बहन हैं तो उनके रिलेशन में भी, मतलब उनके और आप में जो जो रिलेशन है उसमें भी छोटी मोटी बातों को लेकर खटास आ सकती है, छोटे मोटे कॉम्प्लिकेशन आ सकते हैं, तो ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक है। इसके बाद हम चर्चा करेंगे बुध ग्रह के बारे में। बुध ग्रह जो कि आपके लाभ भाव में है और आपके लगन का स्वामी भी है, ये आपके लाभ भाव में है। दिनांक नौ तारीख के बाद ये आपके व्यय भाव में आ जाएगा और दिनांक अट्ठाईस तारीख के बाद वो आप ही के राशि में आ जाएगा। मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो नौ तारीख से लेकर करीबन अट्ठाईस तारीख तक का जो समय है, मतलब इस महीने का जो बहुत बड़ा समय जो है उसमें यह जो बुध है वो आपके व्यय भाव में रहेगा। अब व्यय भाव में होने के कारण स्ट्रेस थोड़ा ज़्यादा आपको फील होगा, क्योंकि वैसे भी देखा जाए तो आपकी जो राशि है छोटी मोटी बातों को लेकर स्ट्रेस ज़्यादा ले लेते हैं। बहुत ही कॉमन बात, मतलब बाकी लोगों के लिए जो बहुत कॉमन बात होती है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मतलब बड़ी बात हो जाती है। तो हालांकि स्ट्रेस या टेंशन नहीं लेना, क्योंकि जो भी बातें होंगी, जो भी आपको लगेगा कि ये नेगेटिव बातें हैं या फिर इससे तो स्ट्रेस होने वाला है, इससे प्रॉब्लम होने वाली है, तो देख लेना आपका नेचर ही वैसा है कि छोटी छोटी बातों पर आप ज़्यादा सोचते हैं, तो वैसा बिल्कुल भी नहीं होगा। लेकिन स्ट्रेस नहीं लेना, क्योंकि यह जो संपूर्ण महीना है, जैसे कि मैंने कहा कि बुध आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा, तो स्ट्रेस थोड़ा बना रहेगा। हालांकि स्ट्रेस लेने से कुछ नहीं होगा, उस स्ट्रेस स्ट्रेस से किस तरह से बाहर निकालना है इसके ऊपर थोड़ा ध्यान देना। और स्ट्रेस आ, आ भी जाए लेकिन उसके परिणाम है वो बिल्कुल भी आपको नहीं मिलेंगे, तो स्ट्रेस बिल्कुल भी नहीं लेना। उसके बाद हम चर्चा करेंगे शुक्र ग्रह के बारे में। शुक्र ग्रह आपके व्यय भाव में है, स्वयं के राशि में है, लेकिन यह जो शुक्र ग्रह है वह बारह तारीख के बाद वक्री होने जा रहा है। यह आपका पंचमेश भी है। तो दो तीन बातें हैं उसके ऊपर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक है। पहली सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनके सेहत के बारे में छोटी मोटी प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस वगैरह आ सकते हैं। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो या फिर ऐसी किसी संस्था में संस्था से जहां पर लक ज़्यादा मैटर करता है, तो वो भी बात आपके लिए थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड हो सकती है। आपके जो अंदाज़ है वो चूकते हुए नज़र आएंगे, तो ध्यान देना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक है। तीसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, अगर आप किसी के प्रेम में हैं तो मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, ऐसी कोई बात उभर कर सामने आ सकती है जिसकी वजह से आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ सकती है। और संपूर्ण महीना ये जो है वो शुक्र आपके व्यय भाव में है, व्यय भाव में ही है, और ख़ास करके बारह तारीख के बाद ये वक्री होने जा रहा है। तो ये जो मैं जो मैंने दो तीन बातें कही वो करीबन दस तारीख से लेकर ही उसका जो समय है वो शुरुआत हो जाता है। तो थोड़ा सा चौकन्ना रहिए, थोड़ा सा ज़्यादा मतलब इसके बारे में सोचना सोचना मतलब स्ट्रेस टेंशन बिल्कुल नहीं लेना, जो भी मैंने बातें कही उसके ऊपर अमल करना ज़्यादा आवश्यक है। इसके बाद हम चर्चा करेंगे राहु ग्रह के बारे में। राहु ग्रह जो कि आप ही के राशि में है, तो यह जो राहु ग्रह है वो अकेला है, वो किसी जो ग्रह है उसके साथ किसी भी योग में नहीं है, तो चिंता करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। हालांकि इस महीने के अट्ठाईस तारीख के बाद यह जो राहु है वो बुध के युति में आने वाला है, तो उसका जो परिणाम होगा वो किस प्रकार का होगा उसके बारे में हम चर्चा करेंगे आगे। लेकिन अकेले राहु होने के कारण किसी भी प्रकार के बड़े प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस आपको बिल्कुल भी नहीं आएंगे। इसके बाद हम चर्चा करेंगे केतु के बारे में। यह भी सप्तम भाव में है और केतु भी किसी के किसी भी और ग्रह के साथ युति नहीं करने करने वाला, तो इससे भी ज़्यादा कुछ आपके रिलेशनशिप में ये अगर आप आप शादीशुदा हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनसे भी ऐसी कोई बड़ी प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस बिल्कुल भी नहीं आएंगी।
इसके बाद हम चर्चा करेंगे अष्टम स्थान में ये करीबन तीन ग्रह हैं, उसमें पहले हम चर्चा करेंगे शनि ग्रह के बारे में। शनि ग्रह आपके अष्टम भाव में है और ग्यारह तारीख के बाद यह शनि ग्रह वक्री होने जा रहा है। तृतीय दृष्टि से यह ग्रह आपके दशम भाव को देखेगा और सप्तम दृष्टि से ये आपके द्वितीय भाव को देखेगा और दशम दृष्टि से ये आपके पंचम भाव को देखेगा। तो यहाँ पर दो तीन बातें ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। पहले तो आपकी सेहत, वैसे भी आपने देखा होगा कि पिछले एक सवा महीने से आपकी सेहत है वो इतनी अच्छी नहीं चल रही है। मतलब वैसे ही देखा जाए कि तो आपकी राशि सेहत के बारे में, फिजिकल स्ट्रेंथ है उसके बारे में थोड़ी सी कम आती जाती है। मतलब फिजिकल एनर्जी आपकी बहुत ज़्यादा नहीं दिखाई देती। छोटे मोटे अगर आप काम करते हो आ, मतलब जिसमें में शरीर श्रम है तो आप जल्दी से थक जाते हो। तो यही बात आपने देखी होगी पिछले एक आध महीने में, और ये बात सिलसिला थोड़ा सा और आगे चलेगा। तो अगर आप एलर्जिक हो या फिर आपको आपके आ, मतलब बोन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आती है तो वो बातें इस महीने में भी आ, रहेगी। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो इन लॉज होंगे, आपके जो ससुराल के लोग होंगे, उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, तो ध्यान रखना आवश्यक है। जैसे मैंने कहा कि तृतीय भाव से ये आपके दशम भाव को देख रहा है, सप्तम दृष्टि से ये आपके द्वितीय भाव को देख रहा है और दशम दृष्टि से ये शनि आपके पंचम भाव को देख रहा है। तो जो बातें मैंने शुरुआत में कही कि पैसे के मामले में, फाइनेंस के मामले में प्रॉब्लम आ सकती है, तो ध्यान रखना आवश्यक है। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर जैसे भी काम चल रहा है उसी उसी प्रकार उसे आगे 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 उसके बारे में सोचना। अगर उसमें कुछ बदलाव करते हो तो प्रॉब्लम आपको आ सकती है, क्योंकि आपकी जो राशि है वो बहुत सोच विचार आपके मन में आते हैं, क्योंकि थोड़ी सी सहमी सहमी रहती है, थोड़ा सा डर आपके मन में हमेशा रहता है। तो एक आध भी बात अगर आप जैसा चाहते हो उससे अगर अलग हो जाए तो बहुत उसके ऊपर फिर से आपकी सोच विचार शुरू होते हैं और फिर से आप बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड आपकी जो माइंडसेट है वो हो जाती है बहुत ज़्यादा। मतलब तो इसी वजह से छोटी मोटी बातों को लेकर स्ट्रेस टेंशन बिल्कुल नहीं रहना, ये भी जो बातें हैं वो बदलती भी रहेगी। इसके बाद हम चर्चा करेंगे गुरु ग्रह के बारे में। गुरु जो ग्रह है वो आपके अष्टम भाव में ही है और यह गुरु ग्रह भी चौदह तारीख के बाद वक्री होने जा रहा है। यह गुरु ग्रह पंचम दृष्टि से आपके व्यय भाव को देखेगा, सप्तम दृष्टि से आपके द्वितीय भाव को देखेगा और नवम दृष्टि से यह आपके चतुर्थ भाव को देखेगा। तो यह गुरु ग्रह भी आपके जो पैसे के मामले हैं मामला है उसमें थोड़ी सी बढ़ोतरी कर सकता है, पैसे क्योंकि जो कॉम्प्लिकेशंस है वो थोड़ी ज़्यादा बढ़ा सकता है, तो ध्यान रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, यह आपका सप्तमेश भी है और दशमेश भी है, तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, उनके सेहत के बारे में भी छोटे मोटे प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस उभर कर सामने आ सकते हैं, तो ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक है। अगर ऐसी कोई बात होती है तो बिल्कुल, क्योंकि क्या है कि आपके राशि में राहु बैठा है तो आपको मिसअंडरस्टैंडिंग वो ज़्यादा कराएगा। छोटी मोटी बातें, वैसे आपका जो नेचर ही वैसा है कि छोटी मोटी बातों को लेकर आप बहुत बड़ा सोचते हो, बहुत ज़्यादा विचार आपके मन में आते हैं, तो इसी वजह से और ये राहु क्या करेगा, ये जो विचार है उसे नेगेटिव कर देगा। तो इसी वजह से अगर ऐसी कोई भी बात आपको लगती है जो कि आपने अनएक्सपेक्टेड की थी या फिर उसके बारे में कुछ नेगेटिव बातें रहेंगी, तो उसके संदर्भ में ज़्यादा नहीं सोचना, क्योंकि अगर आप सोचते हो तो आपका जो दिमाग है वो और भी ज़्यादा उसमें कंफ्यूज हो जाएगा। ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक है। इसके बाद हम चर्चा करेंगे मंगल ग्रह के बारे में। मंगल ग्रह पाँच तारीख के बाद आपके भाग्य भाव में आने वाला है, जो कि आपके लिए वैसे देखा जाए तो ठीक ठाक रहेगा, क्योंकि पिछले करीबन एक महीने में आपने देखा होगा कि यह जो मंगल ग्रह है आपके अष्टम भाव में होने के कारण आपके सेहत के बारे में प्रॉब्लम उसने लाए थे, या फिर आपके जो इन लॉज थे उनके साथ, मतलब आपके जो ससुराल के लोग, अगर आप विवाहित हो तो तो आपके जो ससुराल के लोग हैं उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर टकराव वगैरह हुई थी। तो अब ये जो मंगल ग्रह आपके भाग्य भाव में आ रहा है तो इसकी वजह से ज़्यादा कोई प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस ये नहीं देगा। ये जो मंगल ग्रह है, यह मंगल ग्रह आपका लाभेश भी है और षष्ठेश भी है, इसकी वजह से ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं है। हालांकि इसके कुछ अच्छे परिणाम भी आपको मिल सकते हैं। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, तो वहाँ पर के जो लोग होंगे वो आपके साथ मिलनसार हो सकते हैं या फिर उनसे आपको कुछ हेल्प भी मिल सकती है। तो मंगल का जो भ्रमण है वो आपके लिए शुभ फलदायी होगा। मंगल पाँच तारीख के बाद आपके भाग्य भाव में भ्रमण कर रहा है। चतुर्थ दृष्टि से आपके व्यय भाव को देखेगा, सप्तम दृष्टि से ये आपके चतुर्थ तृतीय भाव को देखेगा और अष्टम दृष्टि से ये आपके चतुर्थ भाव को देखेगा। तो यह भी जो मंगल ग्रह यह भी सजेस्ट कर रहा है कि आपका व्यय भाव ज़्यादा एक्टिवेट हो रहा है, शुक्र के कारण, शनि के कारण या फिर गुरु के कारण या फिर मंगल की जो दृष्टि है उसके कारण। तो व्यय आपका ज़्यादा हो सकता है। खर्चे पर ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात जो मैंने कही कि आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनको सेहत, उनकी सेहत को लेकर और आपका जो व्यय है तो खर्चे के ऊपर ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। अनएक्सपेक्टेड खर्चे निकल सकते हैं और वैसे भी आपकी जो राशि है वो डिसिप्लिन में थोड़ी कम होती है, तो पैसे के खर्चे के ऊपर थोड़ा सा चेक रखना आवश्यक है, ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। तो दोस्तों ये था ग्रहों का जो खेल है, मतलब ग्रह किस प्रकार से राशांतर कर रहे हैं या फिर ग्रहों के कारण किस प्रकार के परिणाम आपके राशि को मिलेंगे या फिर आपकी कुंडली को मिलेंगे। अब हम चर्चा करेंगे ग्रह योगों के बारे में। यह जो ग्रह, जैसे मैंने कहा कि उसका जो परिणाम होता है संपूर्ण महीने के लिए होता है। ग्रह योगों का परिणाम सटीक होता है, तीन चार दिनों के लिए होता है इसको, लेकिन उसके जो परिणाम है वो हमें मिलते हैं। तो वो किस प्रकार के ग्रह योग है और उसके परिणाम क्या है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले शुक्र और नेपच्यून का केंद्र योग होने जा रहा है। नेपच्यून जो कि आपके भाग्य भाव में है, उसके साथ यह जो शुक्र आपके व्यय भाव में है उसका केंद्र योग होने जा रहा है और जो तारीख है वो एक तारीख से लेकर तीन तारीख तक की है। तो यह जो तीन दिन है उसमें थोड़ा सा आपको छोटी मोटी बातों के लेकर अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हो तो प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन आ सकते हैं। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, इन दिनों में किसी को भी किसी भी प्रकार के प्रॉमिसेस नहीं करना, मतलब अगर प्रोमिसेस करते हो, विटनेस वगैरह रहते हो, कोई किसी प्रकार की कमिटमेंट अगर देते हो तो उसमें चूकने की संभावना बहुत ज़्यादा बनती है। तो ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक है। खास करके अगर आप किसी के प्रेम में हैं तो भी उसमें रुकावटें आ सकती है। इसके बाद रवि और बुध की युति होने जा रही है। रवि जो कि आपके लाभ भाव में है, उसके साथ जो बुध है उसकी युति होने जा रही है। इसका जो कालावधि है दो तारीख से लेकर करीबन पाँच तारीख तक का है और ये जो तीन चार दिन है वो आपके लिए बहुत ही अच्छे और शुभ फलदायी होंगे, क्योंकि बुध आपका लग्नेश भी है और जो रवि है वो आपका तृतीयेश भी है। तो इसी वजह से जो भी काम आपने हाथ में लिया है वो पूरी तरह से पूरा भी कर कर लोगे। और इस दरमियान मतलब ये जो तारीख मैंने बताई करीबन दो तारीख से लेकर पाँच तारीख तक की जो जो समय है उसमें खूब अच्छे अच्छे ऐसे आइडियाज़ आपके मन में आ सकते हैं जो कि पॉजिटिव हो सकते हैं और जिसे प्रत्यक्ष रूप में लाने के लिए आप बहुत ज़्यादा मेहनत भी करोगे और प्रत्यक्ष रूप में वो आ भी जाएंगे। इसी वजह से यह जो पर्टिकुलर योग है रवि और बुध की युति वो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। इसके बाद हम चर्चा करेंगे बुध और गुरु का त्रिकोण योग होने जा रहा है। बुध जो कि आपके लाभ भाव में है, आपके व्यय भाव में आ जाएगा, उसके साथ जो गुरु है उसका नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग होने जा रहा है। तो देखिए इस इसका जो आउटपुट होगा या फिर यह जो ग्रह योग है इसके जो परिणाम होंगे वो ज़्यादा फायदेमंद नहीं होंगे। इस कारण प्रत्यक्ष रूप में आपको इसके फ़ायदे नहीं मिल सकते। लेकिन जो भी बातें आपके जीवन में हो रही है, मतलब इस कालावधि के दरमियान की आपको पैसे के मामले में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आ रहे हैं, सेहत के बारे में छोटी मोटी बातें हो रही है, पैसे खर्चे हो रहे हैं, तो वो किस प्रकार से उस पर रोक लगा दी जाए, किस प्रकार से उस पर विचार किया जाए, किस प्रकार से इनकम ज़्यादा की जाए, उसके संदर्भ में सोच विचार हो सकता है। हालांकि ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत आवश्यक है, क्योंकि आपकी जो राशि है वो सोचती नहीं है, मतलब सोचती तो है लेकिन बहुत इन डेप्थ नहीं सोचती। तो इसके संदर्भ में सोच विचार आप आ सकते हैं जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। इसके बाद हम चर्चा करेंगे ग्यारह और तेरह जो तारीख है उसमें बुध और शनि का नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग होने जा रहा है। तो बुध जो कि आपके व्यय भाव में है उसके साथ आपके अष्टम भाव का जो शनि है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो यह भी जो योग है पर्टिकुलर वैसे देखा जाए तो शुभ योग है, लेकिन इस योग के कारण भी प्रत्यक्ष लाभ जिसे हम बोलते हैं वो नहीं मिल सकते। तो इसी वजह से, लेकिन इसमें भी अगर देखा जाए तो सोच विचार ज़्यादा होगा और वैसे देखा जाए तो आपकी जो राशि है थोड़ी सी डरी हुई रहती है, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लेवल आपके राशि में थोड़ा कम होता है, तो उसके संदर्भ में ज़्यादा सोच विचार हो सकते हैं। लेकिन उसका प्रत्यक्ष रूप में फ़ायदा जिसे हम बोलते हैं वो ज़्यादा मिलने के चांसेस थोड़े कम दिखाई दे रहे हैं। उसी दिन मतलब ग्यारह और तेरह तारीख के बीच में ही मंगल और बुध का केंद्र योग होने जा रहा है। मंगल जो कि आपके भाग्य भाव में है, उसके साथ जो बुध है जो आपके व्यय भाव में है उसका केंद्र योग होने जा रहा है। यह केंद्र योग दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग है। तो यह जो कालावधि है ग्यारह तारीख से लेकर तेरह तारीख तक, इसमें आपको अपने सेहत के बारे में ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। स्ट्रेस लेवल ज़्यादा बढ़ सकता है, आपके जो घर के लोग हैं उनके साथ भी तू तू मैं मैं हो सकती है, तो आपके भावनाओं के ऊपर थोड़ा ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि ये स्ट्रेस बढ़ने के कारण प्रॉब्लम वगैरह आपको हो सकते हैं या फिर प्रॉब्लम में आप आ सकते हो। तो यही बातें हैं, ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक है। इसके बाद हम चर्चा करेंगे कि इक्कीस और तेईस तारीख के दरमियान बुध और शुक्र की युति होने जा रही है, जो कि आपके व्यय भाव में है। तो व्यय भाव में बुध और शुक्र की युति वैसे देखी जाए तो काफ़ी अच्छी रहेगी, काफ़ी अच्छी नहीं सब कह सकते, मतलब जो स्ट्रेस लेवल है उसके बारे में थोड़ा सा आप उसमें से बाहर निकलोगे, थोड़ा सा खुद को कंफर्टेबल फील करोगे और इतने दिनों में जो भी आपने देखा है उससे किस तरह से बाहर निकला जाए उसके संदर्भ में सोच विचार हो सकते हैं, जो कि आपके लिए पॉजिटिव हो जाएंगे, क्योंकि इससे जो भी विचार आएंगे उस पर आप अमल कर पाओगे। तो स्ट्रेस में थोड़ा कम आ सकता है, आपका जो स्ट्रेस लेवल है वो थोड़ा इस दरमियान कम आ सकता है। उसी दरमियान बुध और नेपच्यून की या नेपच्यून का केंद्र योग भी होने जा रहा है। नेपच्यून जो कि आपके भाग्य भाव में है, उसके साथ आपके व्यय भाव का जो बुध है वो केंद्र योग करने जा रहा है। तो छोटे मोटा स्ट्रेस टेंशन बना रहेगा, लेकिन उसके कारण कोई बड़ी प्रॉब्लम आपके लिए नहीं आएंगे। सिर्फ इस दरमियान फिर से हेडेक जिसे हम बोलते हैं, सिर दर्द जिसे हम बोलते हैं, ये जो बातें हैं वो उभर कर सामने आ सकती हैं, तो ध्यान देना आवश्यक है। लेकिन इसका बहुत बड़े परिणाम आपके करियर के मामले में या फिर सेहत के मामले में होने के चांसेस थोड़े कम हैं। इसके बाद हम चर्चा करेंगे अट्ठाईस तारीख से लेकर तीस तारीख तक या फिर इकतीस तारीख तक बुध और राहु की युति होने जा रही है। बुध जो कि आप ही के राशि में आ जाएगा अट्ठाईस तारीख के बाद, उसके साथ बुध और राहु की युति होने जा रही है और यह जो योग है वो बहुत ज़्यादा मायने रखता है, क्योंकि इस योग में आपके चीटिंग होने के या फिर फंस जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा लगते हैं। कि देख, क्योंकि देखिए क्या होता है कि आपकी जो राशि है वो ट्रस्ट वर्दी ज़्यादा है, सामने वाले जो व्यक्ति होते हैं उस पर जल्दी से विश्वास रखते हैं और ज़्यादा सोच विचार नहीं करते, कम सोच सोचते हैं और जल्दी से विश्वास रखते हैं। तो इसी वजह से बड़े प्रॉब्लम में आप फंस सकते हो, क्योंकि राहु की युति होने जा रही है बुध के साथ। तो ये बातें जानना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण। किसी भी प्रकार के अगर आपको कमिटमेंट करनी है, प्रॉमिसेस करनी है, किसी पर डॉक्यूमेंट पर साइन करना है, विटनेस रखना है, तो यह जो पर्टिकुलर कालावधि है अट्ठाईस तारीख से लेकर करीबन इकतीस तारीख तक, तो इस दरमियान किसी भी प्रकार के बड़े ऐसे कोई बातें नहीं करना जो कि डॉक्यूमेंटेशन से रिलेट करने वाले हैं या फिर किसी और किसी को भी कमिटमेंट या फिर प्रॉमिसेस बिल्कुल भी नहीं करना।
तो दोस्तों, ये थे मई महीने के लिए जो ग्रहों का आस्पेक्ट है या फिर योग है और उसके परिणाम और उनका जो इंटेंसिटी है वो किन दिनों में होगी उसके बारे में चर्चा। अब हम चर्चा करेंगे कि मई महीने में जो पूर्णिमा या फिर अमावस है वो किन दिनों में आने वाली है। ये जो पूर्णिमा और अमावस है उसके संदर्भ में भी ध्यान देना थोड़ा आवश्यक हो जाता है, क्योंकि इन दिनों में सूर्य और चंद्र का जो चंद्रमा का जो आकर्षण होता है पृथ्वी के प्रति वो बहुत ज़्यादा होता है। इसी वजह से आपने देखा होगा कि समुद्र में ज्वार और भाटा का प्रमाण होता है वो भी काफ़ी ज़्यादा होता है, क्योंकि आकर्षण ज़्यादा होने के कारण। उसी प्रकार हमारे शरीर में भी जो खून है उसके उसमें भी वो भी ज़्यादा एक्टिवेट होता है, क्योंकि हमारे खून का जो नमक का जो स्तर है और समुद्र के पानी का जो नमक का स्तर, जो स्तर होता है, प्रमाण होता है, वो करीबन सेम होता है। इसी वजह से हमारी जो भावनाएं हैं वो भी पूर्णिमा और अमावस के दिन बहुत ज़्यादा उद्दीपित हो जाती है। तो इन दिनों में खुद पर कंट्रोल रखना आवश्यक है। किसी भी प्रकार के कमिटमेंट, प्रॉमिसेस नहीं करना, कोई बड़ी बात ऐसी नहीं करना। हालांकि आपकी जो राशि वैसे नहीं करती, लेकिन फिर भी ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक है। तो ये जो पूर्णिमा है वैसे देखे जाए देखा जाए तो कभी एक दिन दो दिन में होती है, लेकिन उसकी जो परिणाम होते हैं, उसकी जो इंटेंसिटी होती है, उसकी जो तीव्रता होती है वो करीबन दो तीन दिनों तक रहती है। तो वो दिन कौन से है? पूर्णिमा होगी दो तारीख, पूर्णिमा का जो इंटेंसिटी रहेगी वो रहेगी दो तारीख से लेकर चार तारीख तक, और अमावस की जो इंटेंसिटी होगी वो करीबन इक्कीस तारीख से लेकर चौबीस तारीख तक। तो ये जो दिन है अच्छी तरह से ध्यान में रखना, किसी भी प्रकार के बड़े कमिटमेंट, डॉक्यूमेंटेशन वाली जो बातें हैं वो बिल्कुल भी नहीं करना। तो दोस्तों, ये था मिथुन राशि के लिए मई दो हज़ार बीस का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, इसके बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। उसी प्रकार हमने और एक चैनल लॉन्च किया है जिसका नाम है अज्ञात की ओर। जीवन में ऐसी कई बातें होती है जो कि अज्ञात में छुपी होती है, उसके संदर्भ में हम जानना तो चाहते हैं लेकिन हमें उसके बारे में अच्छी जानकारी नहीं मिलती, या फिर हमारे मन में बहुत ऐसे कुतूहल रहता है कि जान जान लिया जाए, लेकिन हमें उसके संदर्भ में कुछ बातें नहीं मिलती, जानकारी नहीं मिलती। तो उसी के संदर्भ में हमने इस यह जो चैनल है इस पर कई विषय लिए हैं जो कि आपके लिए या फिर हर किसी व्यक्ति के लिए उसके बारे में जानकारी नहीं होती। तो ऐसी बातें हमने इस पर वीडियो में ली है, या फिर हमने और भी ऐसे विषय लिए हैं जो कि मोटिवेशन के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इसकी जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी जाएगी, ज़रूर चैनल पर जाना, चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी करना, और आपके मन में भी अगर ऐसे कोई विचार है तो वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।